चलिए गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, पिछले क्लास में हम लोग जहाँ तक पढ़े थे उससे आगे कंटिन्यू करेंगे। हम लोग फिलहाल पढ़ रहे हैं अपवर्तन एक प्लेन सतह से, लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे कर्व्ड सरफेस से अपवर्तन कैसे होता है। तो चलिए अपना नोटबुक निकालिए और सभी बच्चे इधर ध्यान दीजिए। पीछे जो बच्चे खड़े हैं वो बैठ जाइए, पहले शांति से बैठिए, फिर क्लास शुरू होगा। फटाफट फटाफट बैठिए, पीछे जो बच्चे खड़े हैं बैठिए, बिना बैठे क्लास नहीं होगा। चलिए, तो टॉपिक का नाम है वक्रीय पृष्ठों से अपवर्तन। वक्रीय पृष्ठ, अभी तक आप क्या देख रहे थे, एक प्लेन सतह है, इधर हवा है और इधर कोई अन्य माध्यम जैसे पानी है, और लाइट किरणें ऐसे आ रही थी, यहाँ पर अपवर्तन हो रहा था। ये अपवर्तन कहाँ से, फ्लैट सरफेस, ये कैसा सतह है, फ्लैट है, समतल है। ऐसे समतल सतहों से हम लोग अपवर्तन देख रहे थे। अब इस समतल की जगह, अब इसमें हम लोग डायरेक्टली स्नेल का नियम लगा ले रहे थे, स्नेल का नियम लगा रहे थे, और यहाँ पर पानी में जैसे कोई वस्तु है यहाँ पर, तो कितना ऊपर उठा हुआ महसूस होगा, ये सब हम कैलकुलेट कर रहे थे। ये सब प्लेन सतह से अपवर्तन का एग्जाम्पल है। लेकिन हमेशा तो प्लेन ही नहीं होगा, हो सकता है ऐसा कर्व्ड सरफेस हो, इस पे अपवर्तन निकालना हो, या ऐसा कर्व्ड सरफेस हो, इस पे अपवर्तन निकालना हो कि इस कर्व्ड सरफेस के ऊपर इतने ऊपर ऑब्जेक्ट है तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इस सरफेस के नीचे पानी है। तो ऐसे वक्रीय सतह से अपवर्तन अगर हमें करना हो तो इसके लिए क्या कंसेप्ट लगेगा। इससे पहले जो भी कंसेप्ट पढ़े हैं वो फ्लैट सरफेस के लिए लागू हो रहा था, वक्री, वक्रीय के लिए लागू नहीं हो रहा था। तो अब हम लोग वक्रीय पृष्ठों से अपवर्तन के लिए कंसेप्ट देखिए, इसके लिए कुछ डेरिवेशन है। देखिए कैसे, मैं पहले फॉर्मूला लिखता हूँ फिर डिराइव करूँगा। देखिए, एक मैं वक्रीय सतह बना रहा हूँ, कर्व्ड सरफेस है, ये वक्रीय पृष्ठ है। मान लीजिए इस साइड का जो माध्यम है इसका अपवर्तनांक म्यू टू है, और इस साइड, इस सतह के इस साइड जो माध्यम है उसका अपवर्तनांक म्यू वन है। तो दो माध्यम, एक म्यू वन अपवर्तनांक का, दूसरा म्यू टू अपवर्तनांक का। और यहाँ से एक हम मुख्य अक्ष ड्रॉ करते हैं, ये मुख्य अक्ष है। मुख्य अक्ष में ओ ऑब्जेक्ट है जिसका दूरी एज्यूम करते हैं यू है, ये वस्तु है। इसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा, तो वस्तु का एक लाइन देखिए, एक रे सीधा निकल गया, अभिलंबवत निकल गया, अभिलंबवत में कोई डेविएशन नहीं हुआ। दूसरा रे हम क्या करेंगे, ऐसे हम एक्सटेंड करेंगे, ये रे आया। अब ये देखिए म्यू वन है, ये म्यू टू है। एज्यूम करते हैं म्यू टू का मान ज़्यादा है किससे, म्यू वन से। इस सरफेस पर अभिलंब ड्रॉ करना हो तो इस पर अभिलंब क्या होगा, तो अभिलंब हमेशा कहाँ से पास करता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। यहाँ ये अभिलंब है, ये अभिलंब है, अभिलंब कौन सी बोलते हैं, ये अभिलंब है। और अब ये प्रकाश की किरणें देखिए म्यू वन से म्यू टू में जा रहा है, म्यू वन है विरल माध्यम, म्यू टू है सघन माध्यम, तो सघन माध्यम में जाएगा तो सीधा ना निकल के मुड़ेगा किधर, अभिलंब की तरफ। तो ये किरणें अभिलंब की तरफ मुड़ेगी और ऐसे जाके यहाँ पर कट करेगा और ये इसका प्रतिबिंब बन गया। मान लीजिए प्रतिबिंब की दूरी कितना है, v मान लेते हैं, और इसका जो कर्वेचर है, जो वक्रता त्रिज्या है, इसकी दूरी मान लीजिए r। तो यहाँ पर तीन बातें हम देखें। पहला, वस्तु वक्रीय सतह से वस्तु u दूरी पे है, वक्रीय सतह से प्रतिबिंब v दूरी पे बन रहा है, और वक्रीय सतह का कर्वेचर रेडियस कितना है, r। जिस माध्यम में वस्तु है उसको म्यू वन बोल रहे हैं, जिस माध्यम में यहाँ प्रतिबिंब बन रहा है म्यू टू बोल रहे हैं। अब बताइए इन सब में रिलेशन है, वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, वक्रता त्रिज्या, म्यू वन म्यू टू में एक संबंध है, और उस संबंध को क्या बोलेंगे, देखिए इसको याद रखना है, mu two by V minus mu one by U बराबर mu two minus mu one बटे आर। यही है एक संबंध जो रिप्रेजेंट करता है कि वस्तु अगर u दूरी पे है इस वक्रीय सतह से तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो v पे बनेगा। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसके सहायता से। जैसे दर्पण सूत्र आप याद किए हैं क्या, one by V plus one by U बराबर वन बटे आर. तो ये क्या करता है, वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी के बीच संबंध स्थापित करता है। यहाँ पर भी वही है, वस्तु की दूरी प्रतिबिंब की दूरी के बीच संबंध स्थापित करेगा, लेकिन यहाँ माध्यम अलग-अलग है तो माध्यम के लिए अपवर्तनांक इसको लिख रहे हैं। तो ये है वक्रीय सतह से अपवर्तन के लिए सूत्र। अब यहीं तक होता तो कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन अपना बोर्ड एग्जाम इसमें पांच अंक का पूछता है इसको डिराइव करने के लिए, इसको डिराइव करना है तो हम इसका डिराइवेशन बहुत आसान तरीके से समझाएंगे। तो पहले इसको याद कर लिए सभी बच्चे, चार बार पांच बार बोलिए, पीछे बातें कर रहे हैं, पहले शांत हो जाइए। तो दो मिनट का समय देते हैं, इसको पहले याद कीजिए, फिर हम लोग डिराइव करेंगे। बहुत आसान है डिराइवेशन, बहुत लैंग्वेज नहीं लिख रहे हैं, आपको डायरेक्ट टू द कंसेप्ट पे ही आधारित बात करेंगे, तो तुरंत हो जाएगा। तो याद कर लिए होंगे इस फॉर्मूले को। अब थोड़ा सा इसमें क्या करते हैं, नाम भी लिखेंगे और एंगल का नाम देंगे। देखिए ये क्या है, वस्तु के लिए हम एक एंगल यहाँ पर लिख रहे हैं जिसको आप कुछ नाम दे दीजिए, अल्फा नाम दे देते हैं। ये एंगल अल्फा, इसका वक्रता त्रिज्या के साथ अभिलंब जो कोण बनाया उसको बोल दिए बीटा, और प्रतिबिंब के साथ जो अक्ष कोण बना रहा है उसको बोल दिए गामा। तीन एंगल यहाँ पे हो गया, अल्फा, ये बीटा, ये अभिलंब है और ये गामा, तीन एंगल हो गया। दो एंगल और लिखेंगे अभी, कौन कौन सा दो एंगल लिखेंगे देखिए, आपतित किरण अभिलंब के साथ जो कोण बना रहा है उसको बोलेंगे आपतन कोण, इसको बोल दिए थीटा, और अपवर्तित किरण अभिलंब के साथ जो कोण बना रहा है उसको बोलेंगे अपवर्तन कोण, इसको बोल दिए आर। दिख रहा होगा, थोड़ा छोटा हो गया, ये वाला जो एंगल है वो है आर।
ये अभिलंब, अभिलंब। तो इतना हम लोग लिखे। इतना लिखने के बाद आपको अब इसका क्या करना है, इस फॉर्मूले का प्रूफ देखना है। क्या करना है देखिए, एक अभिलंब भी ड्रॉ करेंगे। यहाँ से इस पॉइंट को नाम दे देते हैं, इस पॉइंट का नाम है एम। यहाँ से एक अभिलंब ड्रॉ किए और इसका नाम दे देते हैं, देखिए ये है पी, लेकिन ये दोनों पॉइंट, ये अभिलंब का पॉइंट, ये पॉइंट काफ़ी नज़दीक है, तो इसको भी पी ही दे देते हैं। दोनों सेम है, बहुत क्लोज है, जूम करते हैं बहुत क्लोज है। क्लोज के लिए हम लोग डिराइव कर सकते हैं, इसलिए बहुत क्लोज मानते हैं। तो दोनों पॉइंट को पी बोलते हैं, यहाँ का पॉइंट हटा दीजिए तो दोनों पॉइंट पी है। अब हम लोग डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे। इसमें डेरिवेशन के लिए दो चीज़ आपको करना है, एक तो ट्रायंगल सिलेक्ट करना है और ट्रायंगल सिलेक्ट करने के बाद एंगल पे काम करना है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ट्रायंगल सिलेक्ट करते हैं। देखिए पहला triangle O M P, triangle O M P, tan alpha, tan theta बराबर क्या होता है, पी बटे बी, टेन थीटा बराबर पी बटे बी। अब टेन अल्फा, पी क्या है, इसके सामने का साइड, इसके सामने का साइड क्या है, एम पी, तो पी हो जाएगा एम पी बटे बी क्या है ये, तो ओ पी ये है। अब अगर अल्फा का मान बहुत छोटा हो, अल्फा का मान बहुत कम हो, अल्फा बीटा गामा यहाँ पर बहुत छोटा एंगल मान के चलते हैं, अल्फा बहुत कम हो तो टेन अल्फा को सिंपली अल्फा लिख सकते हैं, तो अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, एम पी बटे ओ पी। ओ पी को हम लिखेंगे यू, लेकिन इस साइड के इधर की दूरी को माइनस यू लिखेंगे, तो माइनस यू, एक इक्वेशन ये बन गया आपका। फिर इसी तरीके से इसको आप बंद कर लीजिए ब्रैकेट में। इसी तरीके से ट्रायंगल देखिए अल्फा बीटा गामा वाला लेना है, triangle M P C, M P C में, एम पी सी में टेन बीटा बराबर क्या हो जाएगा, टेन बीटा। अब टेन बीटा बराबर, बीटा एंगल बहुत कम है तो टेन बीटा को सिंपली बीटा लिख सकते हैं, बराबर क्या हो जाएगा, टेन थीटा बराबर पी बटे बी, तो पी क्या है ये वाला, तो एम पी बटे बी क्या है, तो बी ये है, पी सी, पी सी, और इस एम पी को एम पी रहने दीजिए और पी सी को आप क्या लिख सकते हैं, वक्रता त्रिज्या आर लिख सकते हैं। दूसरा इक्वेशन ये बन गया। ये ट्रायंगल किसमें था, ये ट्रायंगल था एम पी सी में, एम पी सी में। फिर ट्रायंगल अगला सिलेक्ट करते हैं ये वाला गामा के साथ, तो M P I, M P I tan gamma बराबर, टेन गामा बराबर क्या होगा, अगर एंगल गामा बहुत छोटा हो तो टेन गामा को सिंपली गामा हम लिख सकते हैं, तो गामा बराबर क्या होगा, टेन थीटा बराबर पी बटे बी। तो सारे में देखिए एम पी कॉमन है, इसके लिए भी एम पी, इसके लिए भी एम पी, इस बड़े ट्रायंगल के लिए भी एम पी, तो एम पी बटे, अब इमेज का डिस्टेंस क्या है, पी आई, पी आई बराबर एम पी बटे पी आई को क्या लिख सकते हैं, पी से आई की दूरी, पी से आई की दूरी को प्रतिबिंब की दूरी भी लेते हैं तो वी। तीसरा ये बन गया इक्वेशन, बहुत आसान है। अब हम लोग बहिष्कोण का कंसेप्ट लगाएंगे। बहिष्कोण का कंसेप्ट, बहिष्कोण देखिए कौन कौन से त्रिभुज में, O M C, O M C ये वाला त्रिभुज में, ओ एम सी इस त्रिभुज में बहिष्कोण थीटा जो होगा वो किसके बराबर होगा। देखिए त्रिभुज क्या है, ओ एम सी, ऐसा त्रिभुज है, ऐसा है, ऐसा है, ये है एंगल अल्फा, ये है एंगल बीटा और ये एक्सटेंडेड है, ये है थीटा। इस त्रिभुज में इसका नाम है एम, इसका नाम है ओ, इसका नाम है सी। तो आप ही बताइए बहिष्कोण सुदूर के अंतःकोण की योग के बराबर होगा। ट्रायंगल ओ एम सी में क्या होगा, थीटा बराबर अल्फा प्लस बीटा होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। इसी तरीके से अब ट्रायंगल ले रहे हैं ये वाला M C I, M C, M C I, M C I में एम सी आई कैसा दिख रहा है, तो एम इसके बाद सी आई, ये है M C I, M C I में, और इसको पीछे एक्सटेंड किए हैं, ये है बीटा, ये है आर, ये है गामा। इस त्रिभुज में बहिष्कोण बीटा जो होगा, बहिष्कोण बीटा बराबर किसके बराबर होगा, R plus gamma, R plus gamma. यहाँ से आर निकाल लेंगे तो बीटा माइनस गामा, एक ये हो गया एक रिलेशन, एक रिलेशन यहाँ था इक्वेशन नंबर फोर, इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर फाइव। अब हम लोग बहुत कुछ लिखे, अब हम लोग एक स्नेल का नियम लगा देंगे। स्नेल का नियम क्या है, स्नेल का नियम क्या है, तो स्नेल का नियम है, स्नेल का नियम क्या है, mu one into sine I बराबर mu two into sine R. अब mu one into sine I, I के जगह क्या है, थीटा, तो थीटा बराबर mu two into sine R. अब mu one into sine I के जगह क्या लिखेंगे, थीटा, थीटा के जगह देखिए अब बोलोगे ये क्या कर दिए सर आप, अगर एंगल बहुत छोटा हो, ये एंगल बहुत छोटा है, यहाँ साइन थीटा लिख दीजिए, आपको लग रहा है साइन थीटा। अगर एंगल बहुत छोटा हो तो साइन थीटा के जगह थीटा लिख सकते हैं, टेन थीटा के जगह थीटा लिख सकते हैं। जब एंगल बहुत छोटा हो तो ये एंगल बहुत छोटा है, बहुत छोटा है तो हम म्यू वन इंटू थीटा लिख सकते हैं इसको, बराबर म्यू टू इंटू आर लिख सकते हैं इसको। अब म्यू वन इंटू थीटा के वैल्यू को डालिए यहाँ पे, थीटा का वैल्यू क्या था, अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर म्यू टू इंटू आर का वैल्यू डालिए, आर का वैल्यू यहाँ beta minus gamma, beta minus gamma.
ये मिल गया। अब थोड़ा सा इसको सेपरेट करेंगे तो इसको पहले गुना कर लेंगे, mu one into alpha plus mu one into beta बराबर mu two into beta minus mu two into gamma. अब देखिए म्यू वन इंटू, अब क्या करना है आपको, सिंपली जितना अल्फा बीटा गामा का वैल्यू निकाले हैं सबको डालना है। यहाँ अल्फा का वैल्यू एम पी बटे माइनस यू, तो अल्फा के जगह क्या डालेंगे, एम पी बटे माइनस यू डाल देंगे, plus mu one into beta का वैल्यू क्या डाले हैं, बीटा का वैल्यू क्या निकला, एम पी बटे आर, तो एम पी बटे आर डालेंगे बराबर म्यू टू इंटू बीटा के जगह वही एम पी बटे आर जो आप पहले निकाले थे उसी को डाल दिए, minus mu two into gamma के जगह क्या निकला, एम पी बटे वी, एम पी बटे वी। कोई दिक्कत दिख रहा है? दिख रहा है। अब देखिएगा ध्यान से, तो ऊपर में हर जगह एम पी है, M P M P M P M P cut गया, कोई दिक्कत नहीं। और इस वाले टर्म को इधर ले आएंगे तो ये माइनस है, इस वाला टर्म को इधर लाएंगे तो प्लस हो जाएगा, तो क्या मिल जाएगा एम म्यू टू इन बटे वी, यहाँ पर म्यू वन नीचे में माइनस यू तो आएगा म्यू वन बटे यू, माइनस को यहाँ लिख दिए बराबर, इसको इधर भेजेंगे तो म्यू टू बटे आर, इधर का म्यू वन इधर जाएगा तो माइनस म्यू वन बटे आर, और दोनों के नीचे में क्या एक ही आर लिख दिए। देखिए क्या मिल गया relation, mu two by V minus mu one by U बराबर mu two minus mu one बटे आर। यही रिलेशन तो यहाँ लिखा हुआ है, इतना प्रूफ करने के लिए इतना स्टेप करना पड़ा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सब्जेक्टिव के लिए, आपको पूछेगा mu two by V minus mu one बटे यू बराबर mu two minus mu one बटे आर, ये इसका प्रूफ है। एक बार देखिए, दो मिनट का समय देते हैं, अब बताइए कौन से स्टेप में दिक्कत हो रहा है। इसके बाद मैं फिर से रिपीट कर दूंगा पूरे स्ट्रक्चर डायग्राम को भी और पूरे डेरिवेशन को भी। दो मिनट आपको समझने के लिए समय दे रहे हैं। फटाफट देखिए, डायग्राम देखिए, फिर डायग्राम दोबारा बनाएंगे, चिंता करने की बात नहीं है। फिर प्रोसेस देखिए, तीन चार स्टेप में आंसर आ जा रहा है। स्टेप्स देखिए, स्टेप्स सीखिए। पहला ट्रायंगल सिलेक्ट करना है, दूसरा एंगल सिलेक्ट करना है, दो ही चीज़ इसमें है। ट्रायंगल सिलेक्ट करके टेन थीटा लगाइए तो तीनों का तीनों तो यही कंसेप्ट है। फिर एंगल सिलेक्ट करके बहिष्कोण का कंसेप्ट लगा दिए, दूसरा स्टेप बहिष्कोण लगाइए, एक इसका बहिष्कोण एक इसका बहिष्कोण, दो लगा दिए। और थर्ड में स्नेल का नियम लगा के उसमें सारे वैल्यू को पुट कर दिए। तीन ही स्टेप तो है, तीन ही स्टेप में थोड़ा प्रोसेस करना पड़ता है, मात्र तीन स्टेप है और इसमें आंसर आ जा रहा है।
देखिए दो मिनट का समय दे रहे हैं, फटाफट देखिए। चलिए घर पे जाकर दोबारा वीडियो को देखिएगा। मैं फिलहाल डायग्राम को एक बार और समझाता हूँ आपको ताकि डायग्राम क्लियर हो जाए। अभी हम लोग देख रहे हैं वक्रीय पृष्ठ से अपवर्तन। वक्रीय पृष्ठ से अपवर्तन में क्या होगा, सबसे पहले एक वक्रीय सतह बनाइए। अब ये हमारा वक्रीय पृष्ठ है, मतलब इधर अलग माध्यम है जिसका अपवर्तनांक म्यू टू है, इधर अलग माध्यम है जिसका अपवर्तनांक म्यू है, म्यू वन है। और इसको एक प्रिंसिपल एक्सिस टाइप बना दिए, एक्सिस ये है। अब ऑब्जेक्ट मान लीजिए अपना यहाँ पर है, ये है ऑब्जेक्ट ओ, तो ऑब्जेक्ट से एक रे सीधा निकल गया, चला गया। दूसरा रे यहाँ से ऐसे निकला, ये आपतित किरण है, और हम बोल रहे हैं कि इसका जो कोण है वो अल्फा है। फिर हम इस पे एक अभिलंब, जहाँ पर आपतित किरण टकरा रही वहाँ पर एक अभिलंब ड्रॉ किए, अभिलंब का पॉइंट सी नाम दिए, और ये अपवर्तन होने के बाद अगर म्यू टू ज़्यादा है तो क्या होगा, ये रे सीधा ना जाके मुड़ेगा अभिलंब की तरफ, अभिलंब तो इधर है तो मुड़ेगा इधर की तरफ। ये मुड़ने के बाद यहाँ पर कोई कट किया और इसको बोल दिए प्रतिबिंब। ओके, इसके बाद वस्तु की दूरी को हम बोल रहे हैं यू, वक्रता त्रिज्या को बोल रहे हैं आर, और प्रतिबिंब की दूरी को बोल रहे हैं वी। एंगल की बात करें तो ये एंगल अल्फा, अभिलंब जो कोण बनाया मुख्य अक्ष पे बीटा, और प्रतिबिंब जो बनाया वो गामा, राइट। इस आपतन कोण को हम थीटा बोल रहे हैं, अपवर्तन कोण को हम आर बोल रहे हैं। बस इतना सा डायग्राम है। और यहाँ पर एक अभिलंब ड्रॉ कर दिए, अभिलंब का नाम हम दे दिए पी, जो कि इस दोनों के बहुत करीब है, तो दोनों पॉइंट को हम सेम ले रहे हैं।
अब इसमें करना क्या है, इसमें करना ये है कि सिंपली आपको टेन थीटा लगाना है। तो टेन थीटा के लिए किसके साथ, तो एक बार ये त्रिभुज देखिए कॉमन रहेगा। जब भी आप त्रिभुज इस पॉइंट को एम लिख रहे हैं, कॉमन क्या है कि त्रिभुज सिलेक्ट करते समय अभिलंब सब में रहेगा, ये वाला सब में रहेगा। तो इसके साथ कितना त्रिभुज बन रहा है, तो इसके साथ एक त्रिभुज ये बन रहा है, इसके साथ एक त्रिभुज ये बन रहा है, इसके साथ एक त्रिभुज ये बन रहा है, तीन ही तो बन रहा है। अभिलंब को कॉमन रख के कितना त्रिभुज बन रहा है, देखिए ना ध्यान से, ये अभिलंब कॉमन है, ये अभिलंब, तो इसके साथ ये एक त्रिभुज, तो इसमें टेन अल्फा लिखिए, टेन अल्फा और पी बटे बी लिख दीजिए, हो गया। अब अल्फा बहुत कम है तो टेन अल्फा को आप अल्फा लिख सकते हैं। तो हाइट का नाम क्या है, एम पी, तो एम पी, और यू का नाम माइनस यू, क्योंकि इससे इधर है, अभी दिखाएंगे। फिर इसके, इसको कॉमन लेते हुए एक त्रिभुज ये बन रहा है, ऐसा वाला देखिए, इसको कॉमन लेके एक त्रिभुज ये बन रहा है, इसमें टेन बीटा लिखेंगे, टेन बीटा बराबर पी बटे बी, पी है एम पी बटे बी, तो एम पी बटे बी का नाम क्या है, पी से सी, तो पी सी से पी सी हो गया। अब फिर इसको कॉमन रखते हुए एक त्रिभुज ये बन रहा है, त्रिभुज ये बन रहा है, तो क्या हो जाएगा इस त्रिभुज में टेन गामा बराबर पी बटे ये वाला, पी है एम पी, तो टेन गामा को गामा लिख सकते हैं क्योंकि गामा का वैल्यू बहुत कम है, तो टेन गामा बराबर गामा एम पी बटे पी आई। अब पी आई प्रतिबिंब की दूरी को क्या लिखें, वी, तो एक ये हो गया। फिर बहिष्कोण का कंसेप्ट लगाएंगे, बहिष्कोण, बहिष्कोण का कंसेप्ट लगाने के लिए ओ एम सी यहाँ पर जाएंगे, यहाँ तक ओ एम सी, बहिष्कोण थीटा बराबर अल्फा प्लस बीटा, तो थीटा बराबर अल्फा प्लस बीटा, एक ये कंसेप्ट हो गया। और एक बहिष्कोण गाम बीटा बराबर, तो ये बीटा बराबर क्या होगा, आर प्लस गामा, तो बीटा बराबर आर प्लस गामा, यहाँ से हमको आर का वैल्यू निकाल लेना है, तो आर बराबर बीटा माइनस गामा। एक ये कंसेप्ट हो गया, पहला त्रिभुज वाला, दूसरा एंगल वाला। और तीसरे में स्नेल का नियम लगा दीजिए। स्नेल का नियम क्या कहता है, mu one into sine I बराबर mu two into sine R, और चूंकि आई के जगह थीटा है तो म्यू वन इंटू थीटा बराबर mu two into sine R, और ये थीटा बहुत कम है तो साइन थीटा को सिंपली थीटा लिख सकते हैं और टेन आर को सिंपली आर लिख सकते हैं। तो theta mu one into theta और म्यू टू इंटू आर, यहाँ थीटा का वैल्यू जो आप निकाले थे उसको यहाँ रख दीजिए, तो अल्फा प्लस बीटा आर के वैल्यू को यहाँ रख दीजिए और सिंपली म्यू वन को इसको गुना कर दिए, इसको गुना कर दिए, और जहाँ जहाँ अल्फा है, बीटा है, बीटा है, गामा है, तो जो त्रिभुज के सब निकाले हैं वहाँ से अल्फा बीटा गामा का वैल्यू क्या कर देंगे, डाल देंगे, कट करेगा तो सीधा का सीधा ही रिजल्ट आ जाएगा। तो ये आपका रिजल्ट मिल गया। इस रिजल्ट का रिजल्ट को तो याद रखना ही है, इसके डेरिवेशन के प्रोसेस को भी याद रखना है, क्योंकि ये पाँच अंक में पूछेगा आपसे, तो आपको पता होना चाहिए प्रोसेस कैसे करते हैं।
तो अब इसी का हम लोग उपयोग करेंगे और उसको थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। तो अब बात आती है चिन्ह परिपाटी कि सिंबल में कैसे हम प्लस लेते हैं, यू को कब प्लस लेंगे और यू को कब माइनस लेंगे। देखिए अब इधर वस्तु किधर है, इधर है, तो वस्तु से लाइट इधर से लाइट आ रही है, इधर से लाइट आ रही है, तो इस पॉइंट से लाइट के दिशा में, इस पॉइंट से लाइट का दिशा क्या है, ये है, तो इधर से इधर की सारी दूरियों को हम लेंगे प्लस, और इस साइड से विपरीत लाइट इधर आ रहा है लेकिन हम जा रहे हैं इधर की तरफ, तो ध्रुव से इधर अपोजिट डायरेक्शन में देखिए प्रकाश इधर जा रहा है, प्रकाश के विपरीत दिशा में आ रहे हैं, तो इस साइड के दूरियों को क्या लेंगे, माइनस। तो प्रकाश की दिशा के दूरी को प्लस और प्रकाश के विपरीत दिशा को माइनस। दूरी यहाँ से मेजर करेंगे हमेशा मिड पॉइंट से, पोल से एज्यूम कीजिए, तो पोल से इधर जाएंगे प्रकाश की दिशा में तो प्लस, पोल से रिवर्स आएंगे प्रकाश के विपरीत दिशा में तो माइनस। तो इधर की दूरियों को यू को माइनस लिए हैं, तो देखिए यू यहाँ माइनस लिए हैं, जो दिख रहा है ये माइनस लिए हैं। लेकिन इस साइड की दूरी जैसे आर है, वी है, वी, वी ये हो गया, आर ये हो गया, इस दोनों को प्लस लिए, ये प्लस और ये भी प्लस। तो अगर साइन कन्वेंशन की बात करें, अगला जैसे पॉइंट है चिन्ह परिपाटी, जैसे अगला पॉइंट है, तो चिन्ह परिपाटी में प्रकाश की दिशा के सभी दूरियों को प्लस, यहाँ से दूरी, लेकिन प्रकाश के दिशा के विपरीत दिशा में आने वाली सभी दूरियों को माइनस लिया जाएगा। अब ठीक है, तो अब थोड़ा सा हम लोग इस फॉर्मूले को और एग्जाम्पल के थ्रू सॉल्व करेंगे और इसमें एक टर्म को सीखेंगे। अब देखिए एक्चुअली में क्या हो रहा है यहाँ पर, एक्चुअली में हो ये रहा है कि ये अपवर्तन हो रहा है यहाँ पे और प्रकाश किरण मुड़ रहा है। देखिए प्रकाश की किरण ऐसे जा रहा था, ऐसे प्रकाश की किरण जा रहा था, लेकिन ऐसे न जाके क्या हुआ, मुड़ गया। तो कितना, कैसे मुड़ेगा, कितना मुड़ेगा, वो निर्भर करता है किस पे, म्यू वन और म्यू टू पे। और ये सरफेस पे भी कि उधर म्यू वन है, म्यू टू है, तो ये मुड़ रहा है। तो इसकी शक्ति की बात करेंगे, शक्ति क्या होता है, पावर क्या होता है, प्रकाश किरण को मोड़ने की क्षमता। तो शक्ति की बात करेंगे तो इस वक्रीय सतह से जो प्रकाश का अपवर्तन हो रहा है, इसकी शक्ति की बात करेंगे तो ये जो टर्म है वही शक्ति को बताता है। तो वक्रीय सतह से, कर्व सरफेस से अगर शक्ति की बात करें तो शक्ति बराबर क्या होगा, mu two minus mu one बटे आर। इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए, ये शक्ति का फॉर्मूला है किसके लिए, वक्रीय पृष्ठ से अपवर्तन के लिए। अगर कर्व्ड सरफेस पे अपवर्तन हो रहा है तो प्रकाश कितना मुड़ेगा, प्रकाश के मोड़ने की क्षमता कितना होगा इसका, उसके लिए शक्ति का formula mu two minus mu one बटे आर। जब कभी भी एक पृष्ठ से, एक पृष्ठ से अपवर्तन हो रहा हो, एक सरफेस पे, एक कर्व्ड सरफेस पे, तो उसके शक्ति के लिए आप ये फॉर्मूला उपयोग कर सकते हैं। इस फॉर्मूले का उपयोग हम लेंस के लिए भी करेंगे। यहाँ पर अपवर्तन हुआ, यहाँ पर अपवर्तन हुआ, दोनों जगह अलग अलग फॉर्मूला लगाएंगे और इस लेंस का कुल शक्ति निकाल लेंगे। तो पहले एक वक्रीय पृष्ठ से अपवर्तन का फॉर्मूला क्या होगा, अपवर्तन के शक्ति का mu two minus mu one बटे आर, मतलब अपवर्तनांक का अंतर क्या हो गया, अपवर्तनांक का अंतर बटे वक्रता त्रिज्या आर। शक्ति बराबर क्या हो गया, शक्ति बराबर अपवर्तनांक में अंतर कितना है बटे त्रिज्या, अपवर्तनांक का अंतर बटे त्रिज्या, शक्ति बराबर क्या हो जाएगा, इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए सभी बच्चे, mu two minus mu one बटे आर, ये शक्ति का फॉर्मूला है। कुछ बच्चे को नोट्स नहीं पहुंचता है, अभी मैसेज करते हैं, जबकि क्लास में कितनी बार बोले हैं कि नोट्स हर एक बच्चों को पहुंचता है व्हाट्सएप पे, जिनको नहीं पहुंचता है वो मेरे नंबर पे जो नीचे में डिस्प्ले में नंबर है उस नंबर पे मैसेज कीजिए और बोलिए सर नोट्स नहीं मिल रहा है हमको। उन्हीं बच्चों को नोट्स नहीं मिल रहा होगा जो नंबर हमको सेंड नहीं किए होंगे और आप मेरा नंबर सेव नहीं किए होंगे। नोट्स के लिए फिर से मैं बता रहा हूँ, नोट्स, इसका वीडियो लेक्चर और इससे पिछले चैप्टर का नोट्स हो, ऑब्जेक्टिव हो, सब आपको मिल जाएगा। Double eight two five two six five seven four six इस नंबर पे अपना नाम और बैच ये मैसेज कीजिए, तब नोट्स आपको मिल जाएगा। जिस चैप्टर का नोट्स अभी तक नहीं मिला है आप बोल दीजिएगा सर चैप्टर नंबर फाइव का नोट्स भी भेज दीजिए, सिक्स का भेजिए, जो भी नोट्स आपको चाहिए। तो आपको अपवर्तन का फॉर्मूला हो गया mu two by V minus mu one बटे यू बराबर mu two minus mu one बटे आर, जिसमें mu two minus mu one बटे आर को क्या कहेंगे, शक्ति कहेंगे, पावर बोलेंगे। इतना समझ में आ गया हो तो आगे बढ़ेंगे। फटाफट बताइए इतना क्लियर हुआ या नहीं हुआ। पीछे बच्चे बातें कर रहे हैं, धुनाई लगेगा, अभी कृष्णा नहीं है तो आप थोड़ा सतर्क हो जाइए, बदमाशी नहीं चलेगा थोड़ा सा भी। चलिए बताइए इसमें क्लियर हो गया। अब हम लोग इस पे आधारित न्यूमेरिकल बनाएंगे, कुछ प्रश्न सॉल्व करेंगे। देखिए ध्यान से प्रश्न क्या है और पहले आप अपना दिमाग लगा लीजिए, इसके बाद हम सॉल्व करेंगे।
चित्र में दिए अनुसार कांच का अपवर्तनांक 1.5 है। इस साइड का जो पोर्शन है, इधर का पोर्शन कांच है, ये है ग्लास, और उस साइड का अपवर्तनांक 1 दिया हुआ है। ठीक है, पृष्ठ का 10 सेंटीमीटर व्यास के गोलीय पृष्ठ से 3 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। मतलब वायु का एक बुलबुला है, ये जो दिख रहा है ओ, ये वायु का बुलबुला है, यहाँ पे है वायु का बुलबुला है, और ये बुलबुला कितना सेंटीमीटर की दूरी पे है, 3 सेंटीमीटर की दूरी पे है, और इसका व्यास है 10 सेंटीमीटर। व्यास, व्यास है, त्रिज्या नहीं है, तो त्रिज्या के लिए क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। व्यास है 10 सेंटीमीटर, तो पूछ रहा है प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, सॉल्व कीजिए इसको। तो सॉल्व करने के लिए देखिए कैसे आप करेंगे। तो सबसे पहले सिंपल कि यहाँ पर क्या दिख रहा है, कौन सा कंसेप्ट लगाएंगे, तो वक्रीय पृष्ठ है, और वक्रीय पृष्ठ से अपवर्तन हो रहा है, तो यहाँ पर कंसेप्ट लगाएंगे वक्रीय का। वक्रीय के लिए हम एक ही फॉर्मूला सीखे हैं, mu two by V minus mu one बटे यू बराबर mu two minus mu one बटे आर। अब इसमें दो क्वेश्चन है, एक ही नहीं है। एक जब पृष्ठ क्या हो, उत्तल हो, उत्तल मतलब पृष्ठ ऐसा है, तो एक ये क्वेश्चन हो गया। और दूसरा पृष्ठ क्या है, अवतल है, तो अवतल के लिए क्या होगा, ऐसा पृष्ठ बनेगा, ये अवतल हो गया। तो हम लोग पहले उत्तल का देखेंगे फिर अवतल का देखेंगे। जो चित्र दिख रहा है वो उत्तल का ही दिख रहा है। अब यहाँ पर सबसे पहले डाटा लिखेंगे, म्यू वन और म्यू टू क्या है। तो देखिए म्यू वन क्या था, वस्तु जिसमें था उसका अपवर्तनांक। यहाँ पर वस्तु जिसमें था उसका अपवर्तनांक है म्यू वन। अब वस्तु किसमें है, देखिए वस्तु किसमें है, वस्तु किसमें है, वस्तु है इस साइड, तो म्यू वन का मान क्या लिखेंगे, 1.5 लिखेंगे। वस्तु जिसमें था उसका अपवर्तनांक है म्यू वन, तो म्यू वन का मान 1.5 और म्यू टू का मान कितना, जिसमें प्रतिबिंब बन रहा था या सेकंड वाला माध्यम, तो यहाँ पर म्यू वन, म्यू टू का मान कितना है, म्यू टू का मान दिया है 1। ये आपको समझना बहुत जरूरी है, म्यू वन और म्यू टू लिखना। इसके बाद वक्रता त्रिज्या कितना, तो डायमीटर दिया है, दिया है 10 सेंटीमीटर, तो वक्रता त्रिज्या कितना हो जाएगा, दस बटे दो बराबर पाँच सेंटीमीटर। अब ये 5 सेंटीमीटर है, अब इसका प्लस साइन क्या लेंगे, साइन प्लस या माइनस, ये मेन जरूरी है। तो देखिए इस P वाले पॉइंट से, P वाले पॉइंट से इधर है, तो इधर की दूरी को क्या लेते हैं, इधर की दूरी को लेते हैं माइनस, तो माइनस लेंगे यहाँ पर, यही मेन है। फिर वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी u, अब इधर की दूरी को माइनस ले रहे हैं तो ये भी माइनस लेंगे, 3 सेंटीमीटर है लेकिन माइनस में लेंगे। अब सारे वैल्यू को यहाँ पर डाल दीजिए, म्यू टू का मान कितना है 1, तो 1 बटे वी का मान निकालना है माइनस म्यू वन का मान कितना है 1.5, यू है तो यू को का वैल्यू माइनस थ्री डालेंगे, बराबर म्यू टू, म्यू टू है 1 माइनस म्यू वन है 1.5 बटे त्रिज्या कितना है, त्रिज्या है माइनस का 5।
तो वन बटे भी ये देखिए यहाँ पर कटेगा तो वन पॉइंट फाइव से कटेगा तीन, तो यहाँ पर दो हो जाएगा, और माइनस माइनस प्लस का वन बटे दो बराबर one minus one point five, तो क्या हो जाएगा माइनस का पॉइंट फाइव और नीचे में माइनस है तो प्लस जीरो पॉइंट फाइव बटे फाइव, क्या हो जाएगा ये जीरो पॉइंट फाइव बटे फाइव क्या हो जाएगा, ये दशमलव हटेगा तो नीचे में जीरो आएगा तो वन बटे दस। देख लीजिए सही है या नहीं है। इसके बाद इसके बाद इसके बाद क्या करेंगे, वन बटे भी बराबर वन बटे टेन माइनस वन बटे टू बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे टेन एल सी एम हो गया, वन माइनस फाइव बराबर फोर बटे टेन, लेकिन माइनस है यहाँ पे तो माइनस के साथ, तो वन बटे वी का मान क्या हो गया, वन बटे वी का मान माइनस का फोर बटे टेन, तो वी का मान क्या हो जाएगा दस बटे चार माइनस के साथ बराबर माइनस का टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब माइनस आने का मतलब क्या है, माइनस आने का मतलब इस साइड है इमेज, तो इमेज इस साइड है, जैसे यहाँ पर आई दिख रहा है, देखिए आई जो दिख रहा है वो क्या है, इमेज है जो कि इधर की तरफ है, इसलिए माइनस है। प्लस आता तो समझते कि इमेज उस साइड बन रहा है, पी से उस साइड बन रहा है, तो इस तरीके से आंसर निकाल लिए इसमें। देखिए कोई स्टेप समझ में नहीं आ रहा तो बताइए हमको फटाफट कि ये पॉइंट दोबारा बताइए। सिंपल करना है, फॉर्मूला लिखे, जो डेटा दिया हुआ है वो लिखे। म्यू वन हमेशा कहाँ का लेंगे, जिसमें वस्तु है उसका म्यू वन लेंगे और दूसरे साइड के माध्यम को म्यू टू लेंगे। यहाँ म्यू वन वस्तु किसमें है, वस्तु है इस साइड है वन पॉइंट फाइव वाले में, तो इसलिए म्यू वन का मान लिए, म्यू टू उस साइड हो गया। डायमीटर दिया था, त्रिज्या ले लिया। त्रिज्या देखिए, अब ये वक्रीय सतह ऐसा वक्र है, ऐसा वक्र है तो इसका त्रिज्या हमेशा देखिए त्रिज्या इधर की तरफ होगा। अगर ऐसा वक्र होता तो त्रिज्या इधर की तरफ होता। जैसे अगला क्वेश्चन में ऐसा है, अगले क्वेश्चन का ये हाल होने वाला है, तो अगले क्वेश्चन में हम लोग लेंगे क्या, आर का मान प्लस लेंगे। देखिए कौन सा प्रॉब्लम आ रहा है, सिंपल है। अगला क्वेश्चन में दोबारा क्लियर हो जाएगा अगर डाउट भी हुआ होगा तो। अगर हो गया हो तो आप दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। इसी में क्वेश्चन अब तो देखिए एक ही क्वेश्चन लिखा हुआ है इसमें, देखिए बी नंबर लिखा हुआ है, देखिए बी अवतल के लिए, अवतल का चित्र नहीं है तो अवतल का चित्र हम यहाँ बना रहे हैं।
सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, इसी में देखिए पहला है उत्तल और दूसरा है अवतल, उत्तल और अवतल। तो अवतल का बनाएंगे, अवतल के लिए हम चित्र बनाएंगे तो अवतल का चित्र कैसा होगा, अवतल का चित्र ऐसा होगा। ये अवतल है, इधर से दिख रहा है ना, अगर इधर से आप देखोगे तो अवतल दिखेगा। और इसमें वस्तु यहाँ पर है ऑब्जेक्ट, वस्तु की दूरी है तीन सेंटीमीटर। अब इसका वक्रता त्रिज्या इधर हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या इधर हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या कितना हो जाएगा, डायमीटर है दस, तो वक्रता त्रिज्या कितना हो जाएगा, आर का मान पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा, इधर है। अब यहाँ से इधर की दूरी को प्लस लेंगे, इधर का जो माध्यम इसका मान है वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक, इधर का कितना है वन। तो इस यहाँ पर म्यू वन का मान कितना है वन पॉइंट फाइव, म्यू टू का मान कितना है वन, यू का मान कितना है, वस्तु की दूरी तीन सेंटीमीटर, लेकिन साइन क्या लेंगे माइनस, और त्रिज्या क्या है पाँच सेंटीमीटर, लेकिन इसका साइन क्या लेंगे। अब देखिए ये है अवतल, तो अवतल का त्रिज्या इधर होगा तो क्या हो जाएगा प्लस का पाँच। अब इसमें v का मान निकालना है तो mu two by v minus mu one by u बराबर mu two minus mu one बट्टे आर, ये मिल जाएगा। अब म्यू टू का मान डालिए तो म्यू टू का मान कितना है, म्यू टू का मान है वन बट्टे वी का मान निकालना है माइनस म्यू वन का मान वन पॉइंट फाइव बट्टे यू का मान कितना माइनस का तीन बराबर म्यू टू है one minus mu one one point five बट्टे त्रिज्या कितना है पाँच सेंटीमीटर। यहाँ से वन बट्टे v minus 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 plus one, one point five से दो कट जाएगा बराबर क्या one minus one point five क्या होगा zero point five, zero point five लेकिन माइनस के साथ बटे पाँच, दशमलव हटेगा दस हो जाएगा, ये कट करेंगे तो क्या हो जाएगा वन बटे दस माइनस के साथ। यहाँ से वन बटे वी बराबर ये इधर जाएगा तो वन बटे टू माइनस वन बटे टेन बराबर ये भी माइनस जाएगा, देखिए प्लस है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ पर दस, दो से पाँच कट गया और माइनस यहाँ पर दस से एक कट गया, क्या हो गया माइनस छः बटे दस। यहाँ से v बराबर क्या होगा छः दस बटे छः माइनस के साथ बराबर वन पॉइंट छः छः माइनस के साथ सेंटीमीटर। तो यहाँ भी माइनस आ रहा है, इसका मतलब प्रतिबिंब यहाँ भी इधर ही बनेगा, ऐसे निकलेगा ऐसे जाएगा और प्रतिबिंब ऐसे कहीं ऐसे भागेगा और प्रतिबिंब इसके यहाँ कटेगा। तो यहाँ इमेज बन रहा है कितनी दूरी पे minus one point six six centimetre पे बन रहा है। तो इसका भी आंसर यही है, निगेटिव में ही आएगा क्योंकि मैं इधर क्या हो रहा है इमेज इस साइड बन रहा है। देखिए सिंपल प्रोसेस है, कोई दिक्कत इसमें तो बताइए फटाफट, इसमें कोई दिक्कत तो आप फटाफट अभी बता सकते हैं।
अगर क्लियर हो तो आगे बढ़ें, जिनको नहीं पहुंच पा रहा है फटाफट आप बताएंगे। जिसको pdf नहीं मिल पा रहा है, डेली का डेली वीडियो लिंक नहीं पु-, मिल रहा है, हमें मैसेज कीजिए, बिना मैसेज किए आपको नहीं पहुंचेगा। चलिए अगर हो गया हो तो आगे बढ़ेंगे, फटाफट देखिए ये क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए। देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन आ गया। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, दो तीन मिनट समय देते हैं, सॉल्व कीजिए और कमेंट क्या कीजिएगा, आप मैसेज में वीडियो दोबारा देखते समय आप इसका आंसर भेज दीजिएगा कि सर हम बनाए थे। इसमें दी गई परिस्थिति के लिए म्यू का मान निकालना है। यहाँ पर क्या है, मान लीजिए बीच में कोई बुलबुला है और इस साइड से प्रकाश की किरणें आ रही है, समांतर किरणें आ रही है। समांतर किरणें इस मीडियम में जाने के बाद वो इस पॉइंट पे, ये वाला जो पॉइंट दिख रहा है यहाँ पे कट कर रहा है, इसकी त्रिज्या आर है, तो इस माध्यम का अपवर्तनांक क्या होगा ये पूछ रहा है। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए फोटो मैं बना दे रहा हूँ। ये है कोई म्यू अपवर्तनांक का बुलबुला, प्रकाश की किरणें समांतर आ रही है, आने के बाद ये यहाँ पर सारे की सारी किरणें कट कर रही है, जैसे कि हमारा आँख में होता है, आँख का जो लेंस है प्रकाश किरणें आया और रेटिना पे कट करता है, ठीक है। तो पूछ रहा है कि इसका अपवर्तनांक क्या होगा, कैसे सॉल्व करेंगे। आपको देते हैं तीन मिनट का समय, सॉल्व कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे।
चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो देखिए प्रकाश की किरणें आ रही है, आने के बाद यहाँ पर कट कर रही है, यहाँ भी क्या है, अपवर्तन हो रहा है वक्रीय पृष्ठ से, तो वक्रीय पृष्ठ है, यहाँ भी अपवर्तन हो रहा है, तो यहाँ भी वही कंसेप्ट लगाएंगे। कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, mu two by V minus mu one by U बराबर mu two minus mu one बटे आर। और यहाँ पर बस वैल्यू रखना है। अब इस साइड हवा है, हवा में वस्तु है एक प्रकार से, तो यहाँ पर म्यू वन का मान क्या लेंगे, म्यू वन का मान लेंगे वन, म्यू टू का मान क्या है, म्यू टू का मान कुछ नहीं, तो यहाँ पर लिखा है सिंपली म्यू। ठीक है, वस्तु की दूरी यू क्या है, तो वस्तु देखिए अगर समांतर किरणें आ रही हो तो समांतर कहाँ से आता है, अनंत से, समांतर मतलब अनंत, तो वस्तु की दूरी क्या लेंगे, अनंत। कब, जब वस्तु से आने वाली किरणें समांतर हो तो। प्रतिबिंब की दूरी देखिए, प्रतिबिंब यहाँ कट कर रहा है तो यहाँ से यहाँ की दूरी क्या है, ये तो व्यास के बराबर है, तो प्रतिबिंब की दूरी क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब की दूरी v का मान क्या लेंगे, व्यास के बराबर, मतलब टू इंटू आर। अब इधर की दूरियों को प्लस, इसलिए प्लस ले रहे हैं, और साथ में वक्रता त्रिज्या का मान कितना लेंगे, तो वक्रता त्रिज्या तो ये आर होगा ही, और ये कर्व ऐसा है तो वक्रता त्रिज्या इधर होगा, इसका मतलब वो प्लस में हो जाएगा। अब सारे वैल्यू को डालिए इसमें, तो म्यू टू का मान कितना है, म्यू, तो म्यू बटे वी का मान कितना है, two R, two R minus minus mu का मान, म्यू वन का मान कितना है, तो म्यू वन हवा है, हवा का मान कितना है वन, तो वन बटे क्या है यू, तो यू का मान कितना है इन्फिनिटी, इन्फिनिटी बराबर mu two minus mu one, तो म्यू टू का मान कितना है म्यू माइनस म्यू वन का मान कितना है वन बटे आर। यहाँ से ये तो जीरो ही हो गया, तो म्यू बटे टू आर बराबर कुछ यहाँ पर कमी, कुछ भी कमी नहीं है, बराबर म्यू माइनस वन बटे आर, आर से आर कट गया, इसको इधर भेजेंगे तो म्यू बराबर टू म्यू माइनस टू, इसको इधर भेजेंगे या इसको इधर ले जाएंगे तो टू म्यू में से म्यू गया तो म्यू बराबर इसको इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा टू, तो म्यू का मान कितना आ गया टू आ गया। सिंपल है, वेरी सिंपल। ऐसे आप सॉल्व कर सकते हैं कंसेप्ट लगा के। कोई दिक्कत हुआ हो तो आप मैसेज कीजिए। और आपका जो कल का क्लास है, कल आपको देखेंगे आगे लेंस होने वाला है, और टेस्ट भी, टेस्ट के लिए बोले थे आपको, टेस्ट एक चैप्टर से लेके सात चैप्टर तक का टेस्ट एक साथ होगा, सेमी मेगा टेस्ट। और ये इसका क्वेश्चन बन गया है, सेमी मेगा टेस्ट एक चैप्टर से लेके सात चैप्टर तक होने वाला है।
तो ये कल हो जाएगा टेस्ट। कल आप टेस्ट का तैयारी कीजिए ताकि आप पूरे चैप्टर को रिवाइज करते रहें। इस टेस्ट का मकसद है आप जो भी अभी तक पढ़े हैं उसका रिवीजन करना। 50% सिलेबस का टेस्ट हो जाएगा आपको कल के डेट में, तो आप कल का टेस्ट का तैयारी कीजिए पहले कि इस चैप्टर को आप मुश्किल से एक सप्ताह लगेगा, ये बहुत लंबा चैप्टर है, लेकिन चूंकि आप नोट्स लिख ले रहे हैं घर पे ही, इसलिए इसको ख़त्म करना आसान हो गया। नहीं तो अगर इस, इस चैप्टर को हम लोग लिखाने के लिए अगर लिखाते भी रहते हैं क्लास में तो डेढ़ महीना लगता है इसको ख़त्म करने में, पूरे के पूरे डेढ़ महीना, बहुत बड़ा चैप्टर है। तो इसलिए हर दिन देखिएगा नया नया पॉइंट आता है। लेकिन आप लोग चूंकि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लिख लेते हैं, इसलिए इस चैप्टर को ख़त्म करने में मुश्किल से 15 से 20 दिन लगता है, क्योंकि 15 दिन लगता है पढ़ाने में, तो आपको लिखने में लगता है 15-20 दिन। मतलब डेली आप लिखे, अगर एक घंटे का क्लास होता है तो एक घंटे क्लास में 35 मिनट लिखते हैं, 25 मिनट हम लोग समझाते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी 50-55 मिनट पूरा का पूरा पढ़ाई हो रहा है। तो ऐसे होना चाहिए पढ़ाई, लिखने में टाइम वेस्ट क्या करेंगे। तो ये बहुत फ़ायदा करेगा आपको, सिलेबस ख़त्म करने में बहुत ईजी हो जाता है ऐसे में। तो चलिए अगले दिन टेस्ट का तैयारी कीजिए, और इस टेस्ट में जो बहुत अच्छा अंक लाएंगे बिना चोरी किए हुए, तो उनको पक्का कुछ सरप्राइज मिलेगा। तो आज इतना ही रखते हैं, पढ़ते रहिए, फिर मिलेंगे अगले क्लास में।